दोस्तों, महिलाओं में आमतौर पर पाई जाने वाली एक समस्या जिसे Leucorrhoea या सफ़ेद पानी की समस्या कहते हैं, यानी कि सफ़ेद पानी की समस्या जिसे आम बोलचाल की भाषा में श्वेत प्रदर भी कहते हैं, यह महिलाओं में पाई जाने वाली एक बहुत ही कॉमन समस्या है, खासकर कि शादीशुदा महिलाओं में ये समस्या दोस्तों बहुत कॉमनली देखी जाती है। तो अगर आपको भी ये तकलीफ़ है और इसके बारे में आप जानना चाहते हैं कि क्या इसके पीछे कारण होते हैं, तो आज हम इस video में समझेंगे दोस्तों कौन कौन से इसके लक्षण होते हैं। और काफ़ी लक्षण तो ऐसे हैं, कुछ तकलीफ़ें ऐसी हैं जिनके बारे में हमें पता ही नहीं होता है कि ये हमारे white discharge की शिकायत की वजह से हो रही हैं। उन तकलीफ़ों के बारे में भी आज हम जानेंगे दोस्तों, और Leucorrhoea को किस तरह से ठीक करना चाहिए, इसके इलाज के बारे में, इसके कंप्लीट ट्रीटमेंट के बारे में आज हम इस video में बात करेंगे दोस्तों। तो अगर आपको भी यदि ये तकलीफ़ है तो इस video को अंत तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Sunil Patidar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel doctor Patidar's homeopathic centre Bhopal में। दोस्तों, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हेल्थ से रिलेटेड अच्छे अच्छे वीडियोस सबसे पहले आप देख पाएँ। दोस्तों, Leucorrhoea महिलाओं में पीरियड्स के पहले या उसके बाद में, उसके बाद तक एक दो दिन तक सामान्य रूप से होता ही है। और ये ये Leucorrhoea दोस्तों, इसके हम थोड़ा टाइप्स के समझेंगे कि Leucorrhoea आखिर कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों, योनि से सफ़ेद रंग का गाढ़ा और दुर्गंधयुक्त पानी निकलना, इन्फेक्शन यदि अगर बढ़ जाए तो ये पीले और हल्के लाल रंग का भी ये डिस्चार्ज हो सकता है। और जो पानी होता है दोस्तों बहुत ज़्यादा चिपचिपा हो जाता है, बदबूदार होने लगता है और ये महिलाओं को काफ़ी तकलीफदेह हो सकता है। किसी बड़ी बीमारी के जैसे कि गर्भाशय से संबंधित रोग का भी ये लक्षण हो सकता है दोस्तों। और ये जो समस्या है सफ़ेद पानी की, स्पेसिफिकली दो प्रकार की होती है, जैसे कि मैंने बताया कि एक तो है नॉर्मल Leucorrhoea और दूसरा होता है जिसे हम कहेंगे इन्फेक्टेड। तो दोस्तों, जब किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन के बाद होता है तो इसको हम कहते हैं बैक्टीरियल Leucorrhoea. दोस्तों, इन्फेक्टेड Leucorrhoea पहली और दूसरी समस्याओं में थोड़ा सा एक अंतर है। वो फ़र्क क्या है दोस्तों कि पहला वाला जो मैंने प्रकार बताया है वो नॉर्मल है और पीरियड्स के आगे या पीछे थोड़ा सा ये हो सकता है, एक से दो दिन तक ये रहता है दोस्तों। इसकी ड्यूरेशन कम होती है और ड्यूरिंग मेंसेस भी कभी-कभी ये देखा जाता है, जो कि सामान्य Leucorrhoea होता है। लेकिन वहीं अगर सेकंड पार्ट की हम बात करें, जो दूसरा टाइप से दोस्तों, उसमें बहुत ज़्यादा दुर्गंध एक होती है, चिपचिपाहट बहुत ज़्यादा रहती है और कभी-कभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा और बदबूदार हो सकता है, जिसके कारण और भी अन्य लक्षण उत्पन्न हो सकते हैं। उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। साथ ही साथ यदि पेशेंट को वीकनेस बहुत ज़्यादा मात्रा में होने लगती है, ये सब इसके टाइप्स हो गए दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि आखिर Leucorrhoea होने के पीछे आखिर कारण क्या होते हैं।
दोस्तों ये होता क्यों है? अगर आपको ये तकलीफ़ है और इसके आप कारण को जानना चाहते हैं दोस्तों, तो आज इस video को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यदि आप कारणों को समझ गए तो इसका इलाज भी बहुत ही आसान आपके लिए बन जाएगा। तो जो पहला और मुख्य जो इसमें कारण होता है दोस्तों, वह है पोषक तत्वों की कमी। जी हाँ, यदि आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व नहीं है तो इस वजह से भी आपको Leucorrhoea की समस्या हो सकती है। ये कारण जो अभी मैं बता रहा हूँ आपको, इसको आप ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, क्योंकि आपको यदि इसका ट्रीटमेंट चाहिए और यदि आप इन कारणों को दूर कर लेते हैं तो आपको कोई मेडिसिन की ज़रूरत यहाँ पे नहीं होती है। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, इसमें जो जो कारण है उनको आपको नोट करना है कि आपके Leucorrhoea के लिए कौन सा कारण जिम्मेदार है। आप खुद ही इसे ढूंढ सकते हैं और इसको दूर कर सकते हैं। दूसरा इसमें दोस्तों होता है वेजाइनल हाइजीन का ना मेंटेन कर पाना। दोस्तों बहुत बार हम कम्युनिटीज़ में देखते हैं कि हाइजीन मेंटेन नहीं कर पाती हैं महिलाएं। अगर यदि हाइजीन मेंटेन नहीं होगी दोस्तों तो उन महिलाओं को ये तकलीफ़ हो सकती है। इसके अगला एक कारण है दोस्तों कि महिलाओं में खून की काफ़ी कमी जब हो जाती है, खून की अगर कमी है तो भी आपको इस तरह की समस्या Leucorrhoea की देखने को मिल सकती है। यदि आप खाने में बहुत ज़्यादा तला हुआ खाना, मसालेदार भोजन यदि आप पसंद करते हैं और ज़्यादा मात्रा में खाते हैं तो भी एक कारण बनता है आपके Leucorrhoea होने का। कुछ बैक्टीरियाज के कारण इन्फेक्शन हो सकता है, जैसे कि वेजाइनल ट्राइकोमोनास। ये जो बैक्टीरिया है इसकी वजह से भी इन्फेक्शन हो सकता है और उसके कारण फिर Leucorrhoea की समस्या आपको हो सकती है। या कुछ लोगों में देखा जाता है दोस्तों कि उनको रिपीटेडली एबॉर्शन की हिस्ट्री रहती है तो उसके कारण भी बाद में पाया जाता है कि उनमें Leucorrhoea की समस्या रहने लगी है। इसके बाद दोस्तों ये देखा जाता है कि यदि आपकी इम्यूनिटी वीक है तो भी इस तरह की समस्या आपको हो सकती है। अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, तनाव में रहते हैं तो भी ये समस्या आपकी बढ़ सकती है। या फिर आप बहुत ज़्यादा मेहनत का काम करते हैं, इससे भी आपको ये समस्या दोस्तों बढ़ सकती है। कुछ महिलाएं जैसे कि जो कॉपर टी लगवाती हैं, उनके बाद कॉपर टी लगवाने के बाद उनमें ये समस्या देखी गई है। जिनको बार बार यूटीआई यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या है, उनमें भी Leucorrhoea की केसेस ज़्यादा देखने को मिलते हैं। दोस्तों इसका जेनेटिक कॉज भी हो सकता है, जो कि यंग गर्ल्स में जब Leucorrhoea होता है तो उसमें जेनेटिक कॉज को भी डिटेक्ट करना ज़रूरी है। कुछ महिलाओं में साथ में हार्मोनल इम्बैलेंस भी हो जाता है और ये सभी कारण बनते हैं जिसकी वजह से आपको सफ़ेद पानी की शिकायत हो सकती है। तो आपका कौन सा कारण है आप थोड़ा सा गौर करके दोस्तों इसको जानिए, ताकि आप जब डॉक्टर के पास जाएं तो आप साथ में उनको आपकी बीमारी का सटीक कारण भी बता सके और आप खुद भी इस कारण को ढूंढ के उसको दूर करने का प्रयास कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे लक्षण, क्या-क्या समस्याएं ये आपको दिखाई देंगी जब आपको Leucorrhoea की समस्या हो गई है।
दोस्तों, कई सारे सिम्टम्स देखे जाते हैं, जैसे कि महिलाओं की हम बात करें तो उन्हें पता ही नहीं होता है कि उनको Leucorrhoea के कारण क्या-क्या समस्याएं हो रही हैं। सपोज़ कि उनको कमर दर्द हो रहा है तो कमर दर्द को वो ये समझेंगे कि किसी और कारण की वजह से कमर दर्द हो रहा है, लेकिन यदि Leucorrhoea की समस्या है और साथ में बैकएक हो रहा है तो ये डेफिनेटली आपके Leucorrhoea की वजह से हो सकता है। इसलिए आपको यहाँ जानना बहुत ज़रूरी है कि सफ़ेद पानी की यदि शिकायत है तो इसकी वजह से भी आपको कमर में दर्द हो सकता है, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस आप कर सकते हैं। साथ ही साथ वेजाइना में दोस्तों खुजली होने लगती है और इसके बाद एनीमिया और चक्कर आ सकते हैं, बार बार पेशाब आने की समस्या और या फिर उसकी सेंसेशन ऐसे लगना कि पेशाब बार बार आ रहा है, ये सब लक्षण हमें दिखाई देते हैं। और काफ़ी महिलाओं में दोस्तों ऐसा देखा गया है कि उनकी जो भूख होती है यानी कि उनकी जो एपिटाइट है वो डिक्रीज़ हो जाती है, साथ में जी मिचलाना, आंखों के नीचे खासकर काले घेरे आ जाना, बहुत जल्दी से थक जाना और बहुत ज़्यादा वीकनेस का महसूस करना। यदि आप कुछ दिनों से ऐसा नोट कर रहे हैं कि जब से आपको white discharge की समस्या है, आपका मूड में चिड़चिड़ापन आ गया है, तो ये भी एक लक्षण होता है Leucorrhoea का। दोस्तों, Leucorrhoea में ये आपकी तकलीफ बढ़ सकती है और साथ में आपको अन्य अन्य लक्षणों में देखा जाएगा दोस्तों, वेजाइना में एक फाउल स्मेल यानी कि एक बैड ब्रीथ जो है बैड स्मेल आने लगती है दोस्तों, जिसको कि आप खुद भी अच्छा फील नहीं करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे लक्षण हैं जिनकी तरफ आपको विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है दोस्तों, ताकि इसको आप पूरी तरीके से ट्रीटमेंट इसका कर सकें। दोस्तों, अब हम समझेंगे इसके होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में, यानी कि इसका जो इलाज है होम्योपैथी में वो किस कौन कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जो कि होम्योपैथी में इसको ठीक कर सकती हैं। होम्योपैथिक दवाइयाँ बताने से पहले दोस्तों मैं आपको कुछ घरेलू टिप्स भी दे देता हूँ। और घरेलू टिप्स में ये है कि आपको सबसे पहले एक दो काम करना है, जिसमें कि पहला है कि आपको दही का सेवन शुरू कर देना चाहिए। यदि आप दही लेते हैं तो दही में दोस्तों एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि इन्फेक्शन को कम करती हैं। और दूसरा है कि आप आंवले का चूर्ण ले सकते हैं, इसको आप डायरेक्ट भी खा सकते हैं, आप पानी के साथ मिलाकर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ दोस्तों ऐसी चीज़ें बताता हूँ मैं, ऐसे काम जो कि आपको इनका विशेष ध्यान रखना है, वह है कि आपको सबसे पहले हाइजीन अपनी मेंटेन रखनी है। दोस्तों वेजाइनल एरिया को आपको अच्छे से सिंपल आप प्लेन वाटर से इसको वॉश कर सकते हैं और उसके बाद इसको ड्राई कर लेना है। इसमें किसी भी तरीके के केमिकल्स वाले और इस तरह के वॉश वॉश का यूज़ नहीं करना है, जिससे कि जो केमिकल वेस्ट हो आपको सिंपल पानी से धुल कर और जो है उसमें एरिया को ड्राई ज़रूर कर लेना है। दोस्तों गारमेंट्स जो होते हैं आपके वो भी आपको एक दिन में दो बार ज़रूर से बदल लेना चाहिए। साथ ही साथ यदि आप एबॉर्शन के लिए आप किसी तरीके की दवाइयाँ लेते हैं तो इसको भी खाने से आपको अवॉइड करना चाहिए। तो ये बातों को यदि आप अच्छे से मैनेज कर लेते हैं तो आपको दवाई लेने की फिर ज़रूरत नहीं पड़ती है और साथ में जो भी आप दवाई लेते हैं उसका असर बहुत जल्दी और अच्छा होता है।
डाइट में क्या चेंजेस करना है दोस्तों, जो आपको खाना है एकदम सिंपल खाना खाना है, फल और रेशेदार सब्जियां आपको ज़्यादा मात्रा में प्रयोग करनी है। अब मैं आपको बता देता हूँ कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि बहुत अच्छा वर्क करती है Leucorrhoea के केस में। हमारी सबसे पहले नंबर की जो दवाई है दोस्तों वह है एलुमिना थर्टी और एलुमिना को आपको थर्टी पावर में यूज़ करना है जब आपको बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो हो रहा हो, एकदम प्रोफ्यूज डिस्चार्ज हो रहा हो Leucorrhoea का, जो कि बिल्कुल पैरों तक जा रहा हो, रनिंग Leucorrhoea इसमें पाया जाता है दोस्तों। उससे स्मेल आती है, चिपचिपापन रहता है, थिकनेस बहुत ज़्यादा रहती है, कभी-कभी बहुत ज़्यादा वाटरी भी रहता है। इसकी वजह से आपको कमर में दर्द होता है, पेट क्लियर नहीं हो रहा होता है, कॉन्स्टिपेशन की भी यदि आपको प्रॉब्लम है, एकदम हार्ड स्टूल, एकदम हार्ड कॉन्स्टिपेशन यदि आपको रहता है, Leucorrhoea की समस्या रहती है, वाटरी Leucorrhoea रहता है तो इस और प्रोफ्यूज रहता है, तो इन सब कंडीशन के लिए एलुमिना को थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है, दो दो बूंद डायरेक्टली ऑन टंग, कुछ दिनों तक आपको इसको यूज़ करना है और फिर आप इसके इफेक्ट देख सकते हैं। इसके बाद अगली मेडिसिन आती है क्रियोजोट थर्टी। अगर आपके डिस्चार्ज से बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है, बहुत ज़्यादा उसमें ऑफेंसिव स्मेल आ रही है, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं क्रियोजोट थर्टी। ये एक बेस्ट मेडिसिन होती है इस समस्या के लिए। इसके साथ ही साथ यदि आपका जो प्राइवेट पार्ट है उसमें ईचिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द हो रहा है, साथ ही साथ यदि आपको ईचिंग भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा हो रही है, एक जगह वहाँ पे कोरोसिव Leucorrhoea रहता है, इसमें जगह एकदम छिल सी जाती है दोस्तों, इस कंडीशन में क्रियोजोट थर्टी पोटेंसी में बहुत अच्छा काम करती है। इसको भी आपको वैसे ही लेना है, दो दो बूंद डायरेक्टली ऑन टंग, दिन में तीन बार। दोस्तों इसके बाद अगली जो एक हमारी दवाई आती है वह है बोरेक्स थर्टी। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका जो डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा गर्म पानी जैसा निकल रहा है, मतलब कि उसमें एक हॉटनेस सी आपको यदि फील होती है डिस्चार्ज में, एक जलन का अनुभव होता है, एक बर्निंग सेंसेशन यदि आपको रहता है, वही साथ में कमर दर्द, वीकनेस हो रही है, तो ऐसे में बोरेक्स थर्टी बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। इसको भी दोस्तों आपको दो दो बूंद करके दिन में तीन बार डायरेक्टली ऑन टंग पे यूज़ करना है। इसके बाद मैं एक ऐसी दवाई आपको बताता हूँ दोस्तों जिसको कि कोई भी Leucorrhoea के पेशेंट को ले सकते हैं वो लोग और उससे डेफिनेटली इसमें आराम मिलता है, वह है बायो कॉम्बिनेशन नंबर तेरह। जी हाँ दोस्तों, बीसी नंबर थर्टीन बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। उसकी चार चार गोलियां आपको दिन में चार बार या तीन बार प्रयोग करनी है। इसको डायरेक्ट चूस के लेना होता है, इसको आप ले सकते हैं बीसी थर्टीन को। दोस्तों ये Leucorrhoea के नाम से आती है, टेबलेट फॉर्म में ये होती है और इसको बहुत आसान है लेना और बहुत ही इफेक्टिवली वर्क करती है। दोस्तों इसके बाद ये देखा जाता है कि मीनोपॉज के टाइम जो होता है उसमें महिलाओं को Leucorrhoea की समस्या हो जाती है और साथ ही साथ उनके मूड स्विंग होने लगते हैं, कभी चिड़चिड़ाहट उनमें आ जाएगी, कभी गुस्सा ज़्यादा आएगा और white discharge की समस्या यदि बढ़ गई है तो इसमें आपको सीपिया थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है। और जब भी आपको मीनोपॉज का टाइम आता है, आपके पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं, हार्मोनल चेंजेस आने लगते हैं, तो ऐसे केसेस में सीपिया थर्टी पोटेंसी में बहुत ही इफेक्टिवली वर्क करती है।
इसके साथ ही दोस्तों एक और समस्या आती है कि प्यूबर्टी की एज जो होती है महिलाओं की, बच्चियों की, उनकी प्यूबर्टी की एज में जब उनको पीरियड्स स्टार्ट हुए हैं तो उनको जो है दोस्तों मेंसेस में इरेगुलरिटीज़ पाई जाती हैं और मेंसेस की जगह उनको कई बार जो है white discharge होने लगता है और महिलाएं जो है डिप्रेशन में रहती हैं बहुत ज़्यादा, जिनकी वीपिंग टेंडेंसी है, आप बहुत इमोशनल हैं, तो ऐसे केसेस में आप पल्सेटिला थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। इससे आपकी जो इरेगुलर मेंसेस हैं वो भी समस्या ठीक हो जाएगी, साथ में जो white discharge की समस्या है वो भी दोस्तों हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। खासकर कि ये यंग एज की प्यूबर्टी वाली लड़कियों को, महिलाओं को ज़्यादा सूट करती है उनकी मेंसेस की समस्याओं के लिए। दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और इस चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। साथ में यदि आप इस समस्या के लिए हमसे परामर्श चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सएप में डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और अपने लिए बेस्ट दवाई हमसे ले सकते हैं। दोस्तों इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।